सब्सक्राइब कीजे हमारे इस चैनल को और बेल आइकन जरूर दबाएं आप सभी को नह वर्ष की हारदिक हारदिक शुब कामना आए नया वर्ष 2020 आपके जीवन में बहुत सारी खोशियां लेकर आए इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहा हैं मितुन राशी के महाराशी फल के बारे में दिनांक दो जन्वरी से लेकर आठ जन्वरी 2020 के लिए मिथुन राशी के ये वीडियो जाद़ से जाद़ा उन सभी मिथुन राशी वाले बंदुओं तक भाई-बेहनों तक जरूर शेयर करें जिनकी राशी मिथुन है मिथुन राशी के और भी वीडियोज पाने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं इन दिनों की शुरुआत में चंदर आपकी राशी के अस्टम भाव में होगा जिसके बाद वो गोचर करते हुए आपके नवम, दशम और इसके बाद इन दिनों के अंद में आपके एक अदश भाव में विराजमान हो जाएगा और आपको इन ही भाव का फल इन पूरे साथ दिन में प्राप्त होगा इन दिनों के शुरुआत में चंदर आपके अस्टम भाव में होगा इस वक्त आपको अपने जीवन के कई छेतरों में उतार चड़ाव कि इस्तिती से दो चार होना पड़ेगा इस समय आपको जीवन में चुनोतियों के साथ साथ लाबकारी अपसरों की भी कोई कामी नहीं होगी जिसके चलते आपको सही दिशा और रुजा के बाबजूत कारियों में सफलता हासिल करने के लिए थोड़ी मुश्किलें आ सकती है इसलिए सबसे बहतर होगा कि जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना लेते हुए शान्ती से किसी भी निर्णाय को लें अन्यता भविष्चे में कोई परेशानी हो सकती है इसके बाद चंद्र के आपके नवम भाव में प्रिवेश करने से आपको धर्म और आध्यात्म की और अपना रुजान अधिक नजर आएगा जिसके चलते आप धार्मिक कारिक्रम और आयोजनों में शिर्कत करते हुए भी दिखाई देंगे साथ ही आपको किसी धार्मिक तीरतिस्थल पर जाने का उसर भी प्राप्त हो सकता है इस यात्रा पर आप खर्च भी करेंगे जिसका कोई भी असर आर्थ की सिर्दी पर नहीं पड़ेगा इसके बाद चंद्र इन दिनों के मद्द में आपके दशम भाव में गोचर कर जाएगा जिसके चलते आप कारे छितर पर अपनी जिम्मेदारियों का सही निर्वा करेंगे आप हर काम को अपनी लगन और महनत के दम पर समय पर पूरा करने में समर्थ भी होंगे आपकी यही महनत और काम के प्रति आपकी लगन आपको भविश में अच्छा लाब देगी इसके बाद इन दिनों के अंत में चंदर के इकादश भाव में विराजमान होने से आपको भागे का साथ मिलेगा पूर्व में किया हुआ कोई निवेश आपको इस समय अच्छा मुनाफ़ा दे सकता है जिससे आपको धन लाब होगा साथ ही आपको आई के नए नए स्टरोतों से भी लाब होगा जिससे आप धन अर्जित कर सकेंगे इन दिनों में आपको कंण्याओं को भोजन जरूर करवाना चाहिए और उन्हें दान दक्शना भी देना चाहिए ये थी महा राशी फल मितुन राशी के लिए मितुन राशी वाले बंदू के साथ जादा से जादा इस वीडियो को शेयर करें मितुन राशी के और भी वीडियो पाने के लिए हमारे इस देशी भक्ति चनल को जरूर सबस्क्राइब करें साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाए